प्यारे बच्चों, कच्छा बारा समाज सास्त्र, खंड आ से दूसरा अध्याई, भारती समाज की जन सांख की ये सन रचना, जन सांख की ये सन रचना, यहनी जन संख्या का आकार, इसको अंग्रेजी में डीमोग्राफी विकात कहा गया है, तो जन सांख की ये सन रचना क्या है, आए इसके बारे में देखते हैं, तो देखिए, जन सांख की ये सन रचना का जो अंग्रेजी सब्द है, डीमोग्राफी, यहनी जन नांख की, डीमोग्राफी, डीमोग्राफी, लेटिन भाचा का सब्द है, यह दो सब्दों से मिलकर बना है, डीमो, डीमो मतलब गाणना, दूसरा सब्द है, ग्राफो, यहनी डीमोग्राफो, जिसका ताद पर होता है, टूड्रा और राइट एबाउट प्यूपिल, यहनी मनुष्य की गड़ना करना, उनका लेखा जोखा रखना, यहाँ अचिले गुलियाड ने अठारा सो पच्पन में इस सब्द का आविश्कार किया, इसका टोटल मतलब जन संख्या से है, यहनी मनुष्यों का लेखा जोखा, उनकी जन गड़ना, उनकी जन संख्या, खान, पान और सब उनसे संबंदित, उसी के अंतर गताती है, तो यहाँ एक चीज हम आपको बता दें, भारत में पहली जन गड़ना, अठारा सो बहत्तर में, लाड मेयो के सासन काल से प्रारम्भ हुई थी, लाड मेयो जो भारत के गवर्नर जनरल रहे हैं, इनी के सासन काल से प्रारम्भ हुई थी, उसके बाद सुब्यवस्थित जनगर्णा 1881 से प्रारम्भ हो गई जबकि भारत की सुन्योजित जनगर्णा 1951 से प्रारम्भ हो गई तब से लेकर के प्रतेक दस वर्ष के अंतराल पर जनसंख्या होती रही है वर्तमान में 2021 पिछली जनगर्णा 2011 में होई थी नेक्ष्ट जनगर्णा 2021 में होगी प्रतेक दस वर्ष बाद जनगर्णा कराई जाती है यहां देखिए एक बहुत ही प्रसिद इसके राइटर हैं सोसियोलाजिस्ट माल्थस माल्थस यह फ्रांस के निवासी थे इन्होंने कई यूरोपिये देशों का ब्रमण किया वहां के समाज को देखा वहां के जनसंख्या को देखा उसका आकलन किया इन्होंने जो अपना स्टेटमेंट दिया था उसने जनसंख्या के बारे में जनसंख्या की बृद्धी को देखते विए कहा था कि ये रंगमंच यनि ये जो आपकी पृत्वी है यह रंगमंच सीमित अतिथियों के लिए है ये जो प्रकृत की मेज है यह सीमित अतिथियों के लिए है जो अतिथि बिना बुलावे के आएगा उसे भूखो मरना पड़ेगा कहने का मतलग जब जनसंख्या बहुत तीब्रगत से बढ़ती वी ज्यादा हो जाएगी तो स्वाभावी कहे कि उसका प्रकृत अपने ढंग से इलाज कर लेती है अगर देखा जाए तो वार्तमान में जो कोविड नाइंटीन है ये प्रकृत का भी इसमें योगदान है अपने हिसाब से जनसंख्या को मैनेच करती है वैसे भी देखा जाए कभी कभी बाढ़ में भी लोग मर जाते हैं सूखा में से भी आदमी मर जाते हैं बिना खाने के रोग महामारी भू अस्खलान बंबाजी लड़ाई जगड़ा और भी कई ऐसी घटनाएं होती हैं जिससे जनसंख्या कम हो जाती है गुजरात में भूकम पागया बढ़ूच में वहाँ बहुत लोग मारे गए वैसे भी आए दिन कोई ना कोई घटनाए किसी ना किसी देश में भूकम बाढ़ और हर तरह से होता ही रहता है जिससे लोग प्रभावित होते रहते हैं तो कहने का मतलब यह है कि जनसंख्या को भी प्रकृत अपने ढंग से मैनेज कर लेती है अगर मनुष्य नहीं कर पाता माल्थस के सिद्दान्त के अंसार देखा जाए तो माल्थस ने कहा है कि यह जो जनसंख्या होती है यह ज्यामिती एक्रम में बढ़ती है ज्यामिती एक्रम ज्यामिती एक्रम क्या है ज्यामिती एक्रम है एक दो चार आठ सूला बढ़ती है यह ज्यामिती एक्रम है यह जनसंख्या इस हिसाब से बढ़ती है लेकिन खाद्यान सामग्री जो हमारी है वह गणती एनपात में बढ़ती है गणती एनपात एक दो तीन चार पाँच इस तरह से देखा जाए तो जो हमारा उत्पादन है वाईस हिसाब से बढ़ रहा है तो इसमें काफी अंतर हो जाता है जनसंख्या अगर देखा जाए तो प्रतेक वर्ष एक आश्ट्रेलिया भारत में जुड़ जाता है उस हिसाब से भारत की जनसंख्या पचीस वर्ष में दुगनी हो जाती है आज जो इस्थिती है वह जनसंख्या के मामले में हमारा दूसरा अस्थान है पहला अस्थान चाइना का है वास्तों में अगर देखा जाए चाइना का छेत्रफल भारत से तीन गुना बड़ा है और जनसंख्या दोगनी नहीं है कम है यहने भारत से ज्यादा है वा नमबर एक पर है भारत नमबर दो पर है जनसंख्या के मामले में छेत्रफल में वो भारत तीसरे अस्थान पर है और अंतर राश्टी अस्तर पर देखा जाए तो भारत सात्वे अस्थान पर है तो यह पांच वर्ष का लेखा जोखा दिखा रहे हैं आपको क्या अंतर पड़ता है देखिए सोला और पांच बराबर ग्यारा यहनि जो जनसंख्या बढ़ रहे है वह यहां सोला हो रहा है जो हमारा उत्पादन बढ़ रहा है वो पांच है दोनों में अंतर देखा जाए तो क्या है उत्पादन में ग्यारा का अंतर आ रहा है यहनि जो क्रिसी उत्पादन है और जो जनसंख्या है दोनों में कितना अंतर है ग्यारा का इस हिसाब से देखा जाए तो भारत का जो लिंगा नुपात है वा भी बहुत बेवस्थित नहीं है 2011 की जनगर्णा के अंसार बारत में लिंगा नुपात एक हजार पुरुस्पर महिलाओं की संख्या 940 थी इस हिसाब से जनसंख्या काफी कम है सिर्फ केराले का इसा देश है जहां पर लिंगा नुपात ज्यादा है वहां पर एक हजार पुरुसों पर एक हजार अठावन महिलाएं है भारत में सिर्फ केरल अकेला ऐसा राज्ज है जहां पर लिंगा नुपात अन्य देशों से सबसे ज्यादा है साच्छर्ता भी भारत में केरल की सबसे टाप मोष्ट पर है ऐसा क्यों केरल की जंसंख्या अन्य प्रदेशों की अपेच्छा ज्यादा है इसलिए कि वहाँ पर स्वास्थ सुविधाएं पढ़े लिखे लोग ज्यादा इसलिए वहाँ पर जच्चा और बच्चा दोनों बरकरार रहते हैं कोई प्राबलम नहीं होती है भारत में अन्य प्रदेशों की स्थिती देखा जाए हर्याणा की स्थिती देखा जाए पंजाब की स्थिती देखा जाए तो काफी कम है वर्तमान सरकार ने एक नारा दिया है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ क्याओ वहें लिंगा नुपास सुद्रिन करने के लिए यने हमारे यहाँ बेदो में भी कुछ बातें कही गई है जैसे बेदो में कहा गया है कि जो पुरुष बिवा नहीं करता वह अधार्मिक होता है एक राइटर ने तो यहां तक कह दिया है कि भारत एक ऐसा देश है जहां पर भिखारी भी विवा करते है इस हिसाब से देखा जाए तो भारत की जो जलवाई है यह काफी सफिसियंट है प्रोडक्शन के लिए यह उस्ल कटिवंदीय प्रदेश के अंतर गताता है यहां ठंडे में ठंडे और गर्मी में गर्मी भी पड़ती है तो यहां की जो जलवाई है प्रजनन छमता के लिए प्रजनन दर के लिए काफी सुटेवुल पड़ती है यहां पर आप देख लें भारत गरीब देश है लेकिन भारत गरीब देश नहीं है भारत एक धनी देश है लेकिन यहां के क्या है निवासी निर्धन है भारत एक धनी देश है लेकिन यहां के निवासी निर्धन है निर्धन का मतलब अगर देखा जाए प्रतिब्यक्ति आए जो है भारत में वहां बहुत कम है अन्य देशों की अपेच्छा भारत में प्रतिब्यक्ति आए अमेरिका, जर्मनी, फ्रांस, रूस, इंग्लेंड इन सब देशों की तुल्ला में बहुत कम है भारत में मृत्य दर्भी कम है क्यों कि अब धीरे-धीरे चिकित्सी, सुब्दा और मेडिकल्स परामर्श जो स्लोगन बनाए गए हैं हम दो हमारे दो थोड़ा-थोड़ा उसका प्रभाव पढ़ रहा है और पढ़े लिखे लोगों की संख्या बढ़ रही है जिससे जनसंख्या बृद्ध में थोड़ा कमी आई है आज आपको इतना मैं बता रहा हूँ अगले टर्न पर इसके आगे लिंगा नुपात क्या होता है इससे सुम्रित्तुदर क्या होती है मात्रित्तुम्रित्तुदर क्या होती है साच्छर्ता क्या है घनत्तु क्या है अगले टर्न पर बताएंगे इसको आप देखते रहें और हमारी तरफ से कोई मिश्टेक नहीं होने पाएगा बाकि जो चीजे नहीं समझ में आते हैं विद्याले से आ करके संपर कर लिजे अथवा कमेंट करके आप उसकी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं थैंक्यो